नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? साल की सबसे बड़ी अमावस्या मौनी अमावस्या आने वाली है। मौनी अमावस्या इस साल नौ फरवरी दो हज़ार चौबीस के दिन मनाई जाएगी। इस दिन कोई भी शुभ काम आपको नहीं करनी है, पहले ही बता दे रही हूँ। पहले ही देखिए, कोई भी मुंडन आदि, कोई भी आ, मतलब ऐसा कोई मांगलिक कार्य आपको नहीं करनी है। लेकिन दान, ध्यान, दीपदान, पितरों के लिए तर्पण, हवन आदि बहुत ज़्यादा महत्व रखते हैं और ऐसा करने से जीवन में सुख शांति की प्राप्ति होती है। जो बाधाएं जीवन में आ रही है पितरों के कारण अगर कुछ आ रहा है तो ये एक सुवर्ण सुजोग है जिसमें आप जरूर कुछ ना कुछ उपाय करें और अपने पितरों को शांत करें, अपने जीवन को बेहतर बनाइए। तो बहुत सारा उपाय बताऊंगी और इस वीडियो में सुबह से लेकर रात तक का पूरे दिन का दिनचर्या किस तरह से रहना चाहिए, क्या क्या करना है, भोग क्या बनाएंगे, किस तरह से आपको जीवन शैली रखना है, संपूर्ण डिटेल्स दूंगी। तो एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो please like, share and comment, channel को सब्सक्राइब जरूर करके रखिए। तो पहला पॉइंट ये है कि इस दिन सबसे पहले आपको ब्रह्म मुहूर्त में उठना है। जितना हो सके सुबह सुबह उठ जाइए, क्योंकि मौनी अमावस्या और कुछ दिन विशेष ऐसे होता है जिसमें ब्रह्म मुहूर्त में उठना आप में आप में बहुत बड़ा चीज़ होती है। इसके बाद दूसरी पॉइंट में आती हूँ, घर की साफ़ सफाई आप ज़रूर कर लीजिएगा। इस दिन घर में किसी भी प्रकार का गंदगी नहीं रहनी चाहिए। साथ में घर में जब पोछा लगाएंगे, एक चुटकी हल्दी लगाकर पोछा लगाइए तो ये बहुत अच्छा माना जाता है। ठीक है, इसके बाद तीसरे पॉइंट में आती हूँ, स्नान। तो अगर नदी किनारे स्नान कर सकते हैं तो बहुत अच्छा है, लेकिन अगर संभव नहीं है तो अपने नहाने के जल में थोड़ी सी तिल गंगा जल मिक्स करके भी स्नान कर लीजिएगा। चौथे पॉइंट में आ रही हूँ, तो मंदिर आपको साफ सफाई इस दिन जरूर करनी चाहिए। तो एक ही दिन में अगर समय नहीं होता है, बहुत ए, मुश्किल हो जाता है, तो आप एक काम कीजिएगा, एक दिन पहले ही मंदिर को अच्छी तरह से साफ़ कर लीजिएगा, क्योंकि अमावस्या पूर्णिमा के दिन मंदिर को साफ़ किया जाता है, ज़रूर करना चाहिए। तो जितना भी हो सके मंदिर वगैरह आप साफ़ सफाई कर लीजिएगा। ये चौथा पॉइंट है। आप चाहे तो इसको एक दिन पहले भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट पॉइंट पे आती हूँ। तो सबसे पहले आप अपना दहलीज़ के उसके बाद साफ़ सफाई कर लीजिएगा। दहलीज़ में थोड़ा सा जल छिड़के, अच्छे से हल्दी के पानी से धो लीजिए या पोंछ लीजिए, फिर स्वास्तिक बनाइए और अगर हो सके तो इस दिन दहलीज़ में थोड़ी सी काली तिल के ऊपर रख के अपना दीपक को प्रज्वलित करें, अगर पितरों के निमित्त आप पूजा करना चाहते हैं तो।
अगर जैसे काले तिल जो होता है ना, काले तिल एक बार हम डाल देते हैं ना चीज़ों में, तो वो जो पुण्य होता है, जो जो आह्वान होता है वो पितृ के निमित्त हो जाता है। तो पितृ इसमें बहुत खुश होते हैं और अगर पितृ दोष लगा है तो आप इस उपाय को हर अमावस्या में कर सकते हैं। तो काली तिल अपनी दहलीज को पूजा करने के बाद थोड़ी सी काली तिल छिड़के छिड़क दीजिए या अपने दीपक के नीचे थोड़ी सी काली तिल डाल दीजिए या दीपक के तेल में भी थोड़ी सी काली तिल डाल सकते हैं। तो इसी तरह से आपको दहलीज को पहले पूजा कर लेनी है स्नान आदि करने के बाद ही, क्योंकि जो भी भगवान आएंगे दहलीज से ही आएंगे, पितृ भी दहलीज तक आते हैं और वो खुश होते हैं कि हमारे आने की खुशी में कितना बढ़िया स्वागत की व्यवस्था किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट पे आती हूँ। तो आपको इस दिन घर में जितनी भी देवी देवताएं हैं सभी का अगर वस्त्र पहनाते हैं तो वस्त्र चेंज कर दीजिएगा और सभी मूर्तियों को स्नान जरूर कराएं। बाकी उन दूसरे समय आप चाहे तो हफ्ते में एक दिन स्नान कराते हैं या कोई नियम के हिसाब से स्नान कराते हैं, लेकिन अमावस्या के दिन सभी विग्रह का स्नान कराना आवश्यक होता है। तो आप सभी विग्रह का स्नान आदि कर लीजिएगा और तिलक कर लीजिए चंदन से, रोली से, भोग चढ़ाइए, धूप दीप दिखाइए, पुष्प चढ़ाइए। तो इस तरह से मंदिर की बहुत ही अच्छी तरह से पूजन कर लीजिएगा। भगवान को भोग चढ़ाने के बाद आपको थोड़ी सी खाना निकालना है या भोग निकालना है, किन किन के लिए चलिए जान लेते हैं। इस दिन गौ माता को कुछ भी खाना खिलाना बहुत अच्छा रहता है। जैसे आप हलवा पूरी खिला सकते हैं, आटा खिला सकते हैं या थोड़ी सी आप कोई फल वगैरह खिला सकते हैं। तो जो भी गौ माता को खिलाया जाता है वो चीज़ें आप खिला सकते हैं। चींटी को थोड़ा सा आटा डाल सकते हैं, कुत्ते को रोटी डाल सकते हैं, कौवा को रोटी डाल सकते हैं, सूखा रोटी या दूध में भिगा के कौवा को जो रोटी डालते हैं, अगर कौवा वो रोटी खा के जाता है तो बहुत अच्छा माना जाता है। और आज के दिन इसके अलावा आप गरीब और ज़रूरतमंद व्यक्तियों को दान जरूर करें। दान से बहुत ज़्यादा पापों का नाश भी होता है, पुण्य फल मिलता है, पितृ खुश होते हैं और दान से हमारा कभी कमी नहीं होती है। तो आप दान करने की कोशिश ज़रूर करें, थोड़ा बहुत दान जरूर करनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद चलिए मंदिर की पूजा जब हो जाएगा तो एक थाल में आप रेडी कर लीजिए दीपक, रोली, चंदन, थोड़ी सी चावल, तिल भी दे सकते हैं, क्योंकि इस समय जो ना माघ माघ के महीना चल रहा है, माघी जो माघ मास चलता है ना, माघी अमावस्या या माघी पूर्णिमा या माघ मास में आने वाली कोई भी त्यौहार में तिल की ज़्यादा से ज़्यादा व्यवहार किया जाता है। पीतल की एक लोटा ले लीजिए, इसमें लाल चंदन, रोली, थोड़ी सी अक्षत, थोड़ा सा लाल फूल इत्यादि डालिए। जैसे सूर्य नारायण को हम लोग जल देते हैं, बिल्कुल उसी तरह से आप इस दिन जो है ना भगवान सूर्य नारायण को जल जरूर दीजिएगा, ठीक है। सूर्य नारायण को आपको जल देना है तो अमावस्या के दिन जो ये काम करता है उसको घर में बहुत सारे दोष की निवारण हो जाता है। तो एक बात का ध्यान रखें कि आप जब भी भी अमावस्या दिन आए, जितना मैं बता रही हूँ ज़रूरी नहीं है कि वो सारे चीज़ें आप करें, लेकिन जितना आपसे हो पाता है वो सारे चीज़ें आप करने की कोशिश ज़रूर करें।
तो अब तक हमने बहुत सारा चीज़ें आप लोगों को बता दिया है, जैसे घर की साफ़ सफाई करनी है, मंदिर को साफ़ सफाई करनी है, दहलीज पूजन करनी है, इसके बाद मंदिर की पूजन करनी है, फिर सूर्य नारायण को जल चढ़ाना है, ठीक है। और सूर्य नारायण को जब जल चढ़ाएंगे तो जल में थोड़ी सी मीठा गुड़ अगर हो सके तो गुड़ जरूर डाल दीजिएगा। इसमें आपका भविष्य में जो मिठास है वो बनाए रहता है, बहुत अच्छा माना जाता है। तिल वगैरह डाल सकते हैं। और जब भी आप जल चढ़ाएंगे तो नीचे एक पात्र रखिए, जिस पात्र में इस जल को संग्रह करेंगे और बाद में इस जल को आप जो है ना किसी पौधे में डाल देंगे। तो पानी ऐसे बिल्कुल भी नहीं चढ़ाना चाहिए जिसमें पानी का छींटा आपके पैरों में आए या तो फिर नीचे नाला में या कहीं और जगह पे जाए, ठीक है। तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें कि नीचे पात्र में आपको जल को संग्रह करना है। इसके बाद देखिए आ जाते हैं हम तुलसी के पूजा करने के लिए। इस दिन पीपल का वृक्ष का एक सौ आठ बार, इक्कीस बार, ग्यारह बार, सात बार परिक्रमा लगाया जाता है। अगर संभव है तो ठीक है, अगर संभव नहीं है तो आप घर पे ही तुलसी माँ का पूजन कर लीजिए। जैसे नॉर्मली हम लोग पूजन करते हैं किसी तीज त्यौहार पर, उसी तरह से आप पूजन कर लीजिए। माघ के महीने के लिए स्पेशल अगर कोई नियम आपने लिया है, जैसे मेहंदी चढ़ाना, बिंदी चढ़ाना या तो फिर थोड़ा सा सिंदूर चढ़ाना इत्यादि, तो वो सारे नियम के हिसाब से आप पूजन कर लीजिएगा। और तुलसी में ही परिक्रमा भी दे सकते हैं। अगर आपकी तुलसी ऐसी जगह पे है कि परिक्रमा नहीं दे पाएंगे तो फिर एक काम कीजिएगा, जहाँ पे खड़े होकर पूजा कर रहे हैं वहीं पे आप जो है ना उसी जगह पे गोल घूमते हुए आप परिक्रमा दे सकते हैं। इसके बाद देखिए नेक्स्ट पॉइंट पे आती हूँ कि पितरों के नाम पे एक दीपदान आपको या तो सूर्योदय से पहले या तो सूर्यास्त के बाद जरूर करनी चाहिए। तो शाम शाम को ही दीपदान मेनली किया जाता है, तो अपनी अपनी जगह का परंपरा अलग अलग होता है, तो देख लीजिएगा, एक दीपदान आप जरूर कर लीजिएगा। इसके बाद देखिए अगर संभव है तो इस दिन आप किसी शिवालय में ज़रूर जाइए और एक दीपदान जरूर करें। शिवालय में या तो फिर आप चाहे तो नारायण जी की मंदिर में जा सकते हैं, गौशाला में जा सकते हैं, नदी किनारे दीपदान किया जाता है। दीपदान का बहुत महत्व होता है। और मंदिर में अगर जा रहे हैं आप दीपदान करें तो मंदिर के अंदर आप दीपदान कभी भी कर सकते हैं। खुली जगह पे दीपदान जो होता है वो सवेरे होती है या शाम को होती है। आज अगर संभव है तो अगर शनि मंदिर आपको मिल जाता है, कहीं शनि भगवान का प्रतिमाएं मिल जाती है, तो उनके सामने सरसों का तेल का एक दीपदान जरूर करें, इससे शनि दोष से राहत मिलती है। अगर अगर आपके घर के आसपास ऐसा कुछ व्यवस्था नहीं है या आप नहीं जा सकते तो अगर शमी का पेड़ पौधा कुछ भी आपके घर पर आपने लगाया है या आसपास कहीं है तो आप वहाँ पे भी दीपदान कर सकते हैं। शाम के समय सरसों का तेल का दो बाती का दीपक दान आपको इस समय जरूर करनी चाहिए। भोग में इस दिन पक्का खाना बनाया जाता है, यानी कि खीर पूरी तो मास्ट है, तेल का कोई चीज़ें बनाए जाते हैं, घी से चीज़ें बनाया जाता है, तो जैसे तेल में पूरियाँ वगैरह तला जाता है और कहीं कहीं घी से ही पूरियाँ तला जाता है, तो देख लीजिएगा अपना अपना घर का अलग अलग नियम होता है। और साथ में खीर आपको ज़रूर बनानी है। खीर का जो भोग भगवान को लगता है, पितरों को चढ़ता है, गाय माता को दिया जाता है। थोड़ी सी खीर का जो एक दो दाना चींटी के लिए भी रखा जाता है, कौवे के लिए रखा जाता है और कुत्ते को भी थोड़ा सा दिया जाता है।
इस समय कहते हैं पितृ किसी भी रूप में आ सकते हैं, तो हम सभी रूपों में जो है ना भोग वितरण करते हैं ताकि पितरों को उस भोग को मिल जाए और वो तृप्त हो सके, आशीर्वाद कर सके। और हमारे बड़े जब आशीर्वाद करते हैं तब हमारा जीवन जो है ना थोड़ा सा आ, क्या बोलते हैं उसको, थोड़ा सा स्मूथ हो जाता है, अच्छे हो जाते हैं, दोष निकल जाता है, जो मांगलिक कार्य नहीं हो पाता है, जो बंद रहता है, वो सारी चीज़ें होने लगती है। तो देखिए अब तक का नियम मैंने आप लोगों को बता दिया है। अब शाम के समय का नियम क्या होगा? सवेरे आप चाहे तो ब्राह्मण भोजन जरूर करवाना चाहिए अगर हो सके तो, नहीं तो आप जो है ना सीधा निकाल के उनको दान भी कर सकते हैं। शाम से पहले ही अपनी दीपक को जरूर तैयार करके रखिएगा। इस दिन ज़्यादा से ज़्यादा दीपदान करना बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि देखो अमावस्या जो होता है जो होता है ना अंधेरे का प्रतीक होता है और दीपदान उजाले का प्रतीक होता है। तो अंधेरा को हटाकर उजालो उजाला लाना ही हमारा कर्तव्य होता है और हम चाहते भी यही है कि हमारे जीवन से जो है ना अंधेरा चला जाए और उजाला रहे। तो इसी तरह से आप दीपदान जरूर करना। दीपदान मेनली कहाँ कहाँ किया जाता है तो देखिए शिवालय में किया जाता है, श्री विष्णु नारायण के मंदिर में किया जाता है, पीपल के पेड़ में, केले के वृक्ष में, शमी के वृक्ष में, तुलसी और गौशाला में, नदी किनारे पितरों के नाम पर दीपदान किया जाता है। अगर आप बाहर नहीं जा सकते तो घर में कम से कम पांच दीपदान आपको करनी चाहिए। पांच दीपदान कहाँ कहाँ करेंगे तो देखिए एक दीपक आपको जलानी चाहिए अपनी मंदिर में, ठीक है, अपने मंदिर में आप जरूर एक दीपदान करें। दूसरा दीपक आपको अपनी दहलीज में जलानी चाहिए। तीसरा दीपक अपने तुलसी की पौधे में जलानी चाहिए। चौथा दीपक अपने पितरों के नाम पे जलाना चाहिए। पांचवा दीपक आपको भग माता गंगा के नाम पे एक कटोरे में थोड़ा सा जल लीजिए, थोड़ा सा हल्दी कुमकुम डालिए, थोड़ी सी फूल डालिए और गंगा माता का स्मरण करते हुए उनके सामने दीपदान करें। तो इसी तरह से पांच दीपदान हमें जरूर करनी चाहिए। क्या क्या हो गया? एक मंदिर में करेंगे, एक दहलीज में करेंगे, एक तुलसी में करेंगे, एक पितरों के लिए करेंगे, एक गंगा मैया के लिए करेंगे, ठीक है। तो ये पांच दीपदान आपको जरूर करनी है। इसके अलावा देखिए घर के पुरुष को अपने पितरों के नाम पे तर्पण जरूर करनी चाहिए। ग्यारह से एक बजे का एक टाइम रहता है, मोटा मोटी कह रही हूँ, अलग अलग समय पे अलग अलग टाइम में आता है, तो थोड़ा सा शुभ मुहूर्त देख के करना है। तो पितरों के लिए तर्पण जरूर करना चाहिए, हवन जाग जगी जरूर करना चाहिए। हवन आप काले तिल से करेंगे और ध्यान रखें अगर पितरों के लिए कुछ कर रहे हैं तो घर के पुरुष के द्वारा ही करवाइए, वही सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। और पंडित द्वारा कर पाते हैं तो बहुत ही अच्छा है। और अगर सिर्फ लेडीज़ पूजा किस तरह से करेंगे इस पूरे अमावस्या के दिन, तो वो मैंने इस पूरे वीडियो में आपको बता के रखा है। जो भी सुहागन स्त्रियां हैं वो बाल नहीं धोएंगे, बिल्कुल ध्यान रखें इस बातों को, बाल नहीं धोएंगे। मांस, मदिरा, मच्छी, मटन, चिकन या फिर किसी भी प्रकार का तामसिक वस्तु का न सेवन होना चाहिए, न घर पे बनना चाहिए, न बाहर खाना चाहिए। किसी को भी इस दिन खाली हाथ नहीं लौटाना चाहिए। आपके घर में कोई अगर आए हैं भिक्षुक वगैरह तो उनको हाथ में कुछ ना कुछ मीठा दक्षिणा कुछ ना कुछ आपको ज़रूर देनी चाहिए। कुत्ता कौवा कोई भी जानवर को इस दिन मारना नहीं चाहिए। कहते हैं कि पितरों किसी भी रूप में आते हैं। वैसे देखा जाए तो एक अच्छे इंसान बनिए और किसी को कभी भी मत मारिए, एक आदत बनाइए, वो ज़्यादा अच्छा है बजाय कि एक ही दिन का नियम लेने से। आशा करती हूँ आज के वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल है। और आज के वीडियो में मैंने पूरे के पूरे कवर करने की कोशिश किया कि सुबह से लेकर शाम तक का एक गृहस्थ जीवन में हम लोग किस तरह से अमावस्या का जो तिथि है वो कैसे पालन करेंगे। एक बात और बताऊं, किसी भी प्रकार का मांगलिक कार्य इस दिन नहीं होती है, तो ध्यान रखें आपको कोई भी शुभ काम इस दिन नहीं करनी है। आप दान करें, आप हवन करें, आप तर्पण करें, आप दीपदान करें, मंदिर में पूजा अर्चना करें, घर में भोग आदि बनाइए, परंतु किसी भी प्रकार का मांगलिक कार्य इस दिन नहीं होता है। बहुत बार बोल रही हूँ, शुरू में भी बोला था, तो मांगलिक कार्य बिल्कुल भी ना करें। तो आज के वीडियो यहीं तक का था मेरा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो please like share and comment, channel के साथ जुड़े रहिए और वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।